Everyone, good evening. NPCIL की तरफ से रिक्रूटमेंट है जो कि पोस्ट यहाँ पर मेंशन्ड है। कैटेगरी वन, इसमें stipendiary trainee, scientific assistant, diploma holders in engineering and science graduates. All right, तो इसमें जो, जो जो पर्सन एलिजिबल हैं वो मैं यहाँ पर शो कर देती हूँ। जो इंजीनियरिंग के लिए है वो है mechanical engineering, electrical engineering and जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग है वो यहाँ पर एलिजिबल होंगे। डिग्री भी और या फिर अगर diploma स्टूडेंट्स हैं तो वो भी यहाँ पर एलिजिबल होंगे, राइट। जो साइंस ग्रेजुएट्स के लिए है, जो ट्रेनिंग है या फिर साइंटिफिक असिस्टेंट, उनके लिए बीएससी फिजिक्स वाले स्टूडेंट्स एलिजिबल होंगे। ओके, अब इसमें जो वो फर्स्ट ऑनलाइन डेट है वो आपकी स्टार्टिंग डेट वो twenty four Jan twenty twenty four यहाँ पर आ, मतलब फर्स्ट डेट आपकी ये रहेगी। तो इसके बाद आप अप्लाई कर सकते हैं, मीन्स आप कल से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ओके, दस बजे के बाद। और जो लास्ट डेट रहेगी वो आपकी रहेगी fourteen Feb twenty twenty four, वो भी शाम को चार बजे तक, ओके। तो इससे पहले आपको अप्लाई करना पड़ेगा। One more thing is that कि मतलब जो ऑल इंडियन स्टूडेंट्स हैं वो एप्लीकेबल हैं, मतलब एलिजिबल हैं यहाँ के लिए, लेकिन जो इसकी पोस्टिंग प्लेस है वो आप यहाँ पर रहेगी राजस्थान की। ऑल राइट, rawatbhata rajasthan side, यहाँ पर मेन इनकी जो पोस्टिंग रहेगी। अब यहाँ नंबरिंग आप देख सकते हैं किसकी कितनी पोस्ट मतलब वैकेंसीज हैं यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट आते हैं हम इसमें क्वालिफिकेशन। आपने अभी मैंने बताया जस्ट आपको कि ये सब क्वालिफिकेशन है। यहाँ पर हाई जो फिज़िकल स्टैंडर्ड्स हैं वो यहाँ पर मेंशन्ड है कि ये असेंशियल रहेंगे जो इंजीनियरिंग रिगार्डिंग है और या फिर जो साइंस ग्रेजुएट्स हैं उन दोनों के लिए जो हाइट है मिनिमम 160 सेंटीमीटर होना चाहिए एंड मिनिमम वेट रहेगा 45.5 केजी, इतना मिनिमम होना चाहिए वेट। फिर पे स्केल यहाँ पर मेंशन्ड है कि मतलब जो अगर ट्रेनिंग है फॉर एग्जांपल तो इस या फिर जो साइंटिफिक असिस्टेंट, इनमें फ़र्स्ट ईयर की जो ट्रेनिंग रहेगी, क्योंकि स्टार्टिंग में ट्रेनिंग दी जाएगी तो वहाँ पर सैलरी इतनी मिलेगी। आफ्टर जब सेकंड ईयर आ जाएगा तो इतनी ट्रेनिंग की मतलब कि जो स्टाइपेंड है वो मिलेगा पर मंथ। ओके, इसके बाद आता है आपका जो पे स्केल है साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, यहाँ पर लेवल सिक्स का पे स्केल रहेगा। ऑल राइट, इसके बाद एज लिमिट या फिर you can say relaxation also, तो जो एटीन से ट्वेंटी फाइव ईयर की जो एज के स्टूडेंट्स हैं फोर्टीन फैब तक की उसके अकॉर्डिंग, तो उनकी एज मतलब जो अठारह से पच्चीस साल के स्टूडेंट्स होंगे वो ही यहाँ के लिए एप्लीकेबल एलिजिबल होंगे। ओके, और कुछ रिलैक्सेशन होता है कुछ को, तो फिर वहाँ पर you can see here जो एस सी कास्ट हैं उनके लिए फाइव ईयर की रिलैक्सेशन है, और जो ओ बी सी हैं अदर बैकवर्ड क्लासेस उनके लिए थ्री ईयर की, एंड अब यहाँ पर देख सकते हो जो डिसेबिलिटीज़ के रिगार्डिंग हैं तो फिर वो टेन ईयर्स। ऑल राइट, नेक्स्ट यहाँ पर प्लेस ऑफ पोस्टिंग मैंने आपको बताया rawatbhata rajasthan साइड, यहाँ पर प्लेस पोस्टिंग हो सकती है मीन्स। ओके, ट्रेनिंग का पीरियड कितना रहेगा, यहाँ पर 18 मंथ्स के रिगार्डिंग ट्रेनिंग रहेगी आपकी। सिलेक्शन प्रोसीजर जो रहेगा यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन प्लस इंटरव्यू दो चीज़ें होंगी। और जो रिटन एग्जामिनेशन है ये आपका ओ एम आर बेस्ड भी हो सकता है, सी बी टी बेस्ड भी हो सकता है। ओके, एंड 1.5 आवर का वो रहेगा आपका जो ड्यूरेशन है वो, इसमें 50 एम सी क्यूज़ होंगे एंड 100 मार्क्स मीन्स टू टू मार्क्स के अकॉर्डिंग। ऑल राइट, यहाँ पर you can see. और जो किस लेवल के आएंगे क्वेश्चंस, वो जैसे जो इंजीनियरिंग के हैं वो diploma लेवल के क्वेश्चंस आएंगे और जो साइंस ग्रेजुएट्स में बीएससी रिगार्डिंग। ऑल राइट, इसमें मार्किंग स्कीम देखोगे कुछ नेगेटिव मार्किंग भी है, जैसे 0.5 मार्क्स डिडक्ट होगा for each incorrect answer. Okay, and wait list और कुछ अगर आपके काम का है तो मैं बता देती हूँ, वन सेकेंड प्लीज़। जो इंटरव्यू होगा इसमें जो आपकी लैंग्वेज रहेगी वो हिंदी इंग्लिश आपके ऊपर डिपेंड होगा, वो मतलब आपको बोला जाएगा जैसे आप चाहो वैसे बोल सकते हो। बाकी जो अप्लाई कैसे करना है ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। ओके, तो आप ऑनलाइन अप्लाई कर देना इसको। Okay, thank you so much.